दोस्तों उत्य प्रदेश के प्रयाग राज में गैंग्स्टर से नेता बने अतीक अहमत को तीन शूटरों ने गोली मार दी वो भी मीडिया और पुलिस की मौजूद्गी में हत्या का स्टाइल कुछ वैसा ही था जैसे अतीक खुद अपने विरोधियों को मारता था अश्कार मैं हूँ आपके साथ सैंपरवीन और आप देख रहे हैं जनता की अवाज दोस्तों उत्य प्रदेश में गैंग्स्टर और गैंगवार कोई नहीं बात नहीं है 1970 के दशक में बाहु बली चात्रनेता से विधायक बने रविनी सेंग की गोरकपुर स्टेशन पर हत्या हो या 1967 में उनके उत्राधिकारी विरेंद प्रताब शाही का लकनों में सडक चलते मडर उत्तर प्रदेश और खास तोर पर पुर्वांचल में हर गली में गैंग्स्टर शूटर आम है लेकिन बड़ा सवाल यह है कि आखिर इतने लोग गैंग्स्टर बनते क्यों हैं दोस्तो गुंडागर्दी को ग्लैमराइज करने वाली कहानी कहीं गरीबी का हवारा देती है तो कहीं परिवार पर अत्याचार और अन्यायका इन वज़ाओं से कोई व्यक्ति बदला लेने के लिए एक खुन तो कर सकता है मगर ऐसा क्या है जो उसे गैंग्स्टर बनाए रखता है तो इसका जवाब है दोस्तो पैसा लेकिन दबंगई से जमीन कबजाने, सैटलमेंट और अंदारी से मिलने वाले पैसे से कहीं बड़ा एक सरकारी सिस्टम भी है जो खास तो और पर यूपी में गैंग्स्टर्स को लुभाता है जी हाँ दोस्तो गैंग्स्टर्स को बहुबल के साथ धनबल के शिखर पर ले जाने वाला ये सिस्टम है सरकारी टेंडर दोस्तो सड़क बनाने से लेकर बालो निकालने तक या मचली पालने से लेकर रेलवे स्क्राप तक हर काम का ठेका जारी होता है यूपी में बाहु बली की ताकत इसी से आ कि जाती है कि उसके इलाके में कितने Tender उसकी मरजी से खुलते हैं यानि कितने ठेके उसके चहेतों को मिलते हैं आजादी के 76 साल में ये ठेके सरकारी दफतरों से निकल कर उंलाइन तो हो गए हैं अगर सरकारे इनको अपराधियों और गैंग्स्टर से मुक्त नहीं करा पाई दोस्तो देश में कोई भी काम करवाने के लिए केंद्र और राजसरकारे निजी कमपनियों को ठेका देती है काम चाहे कोई भी हो उसके लिए उस फिल्ड से जोड़ी कमपनियों से टेंडर अमंत्रत किये जाते है कमपनियां अपने हिसाब से उस काम की लागत पूरा करने का समय और बाकी ब्योड़ा टेंडर में देती है संबंदत विभाग सबी टेंडरों की जाज करता है और तै नियमों पर जिस कमपनी को टेंडर सबसे खड़ा होता है उसे ठेका दे दिया जाता है नपे के दशक से सरकार ने ज्यादा तर ठेके ई टेंडर के जरिए देना शुरू कर दिये इसके लिए सरकार ने ओनलाइन प्रोक्योर्मेंट पोर्टल बनाया साल 2020 से 21 पोर्टल के जरिए सरकार ने कुल 17 लाग करों रुपे के ई टेंडर जारी किये दोस्तों आजादी के पहले से सरकारे निर्मान से लेकर खनन के सारे काम ठेके पर होते आए हैं आज भी हर तरह से सरकारी खरीद खनन और निर्मान ठेके पर होते हैं ये ठेके किसे दिये जाएंगे और कैसी दिये जाएंगे ये पूरी प्रक्रिया शुरू से ही ब्रश्टाचार के घेरे में रही है कभी मंत्रियों के प्रभाब कभी अफसरों की मिली भगर तो कभी बंदूग की जोर पर ठेकों का फैसला होता रहा है एक बार ठेका हाथ में आने के बाद सरकारी खजाने से पूरा पैसा निकाल लिया जाता है मगर सिर्फ खर्च जो होता है वो सिर्फ मात्र एक प्रतिशत वो भी मुश्किल से दोस्तों सरकार ने ठेका प्रक्रिया में इस तरह की धांदली को दूर करने के लिए ही इटेंडर प्रक्रिया शुरू की थी लेकिन अब ठेकों में रुची रखने वाले अपराधी भी इतने शातिर और हाइटेक हो गया है कि उनकी कंपनिया भी ओनलाइन टेंडर भरती है उनका आतंक अब इसी बात में माना जाता है कि या तो उनके इलाकी में उनकी ही कंपनिया ओनलाइन टेंडर भरती है या टें अज़ गये होंगे कि कैसे यूपी में सरकारी ठेकों की राजनिती ने अपराधी और अपराधियों के टकराव ने बाहु बली नेता तयार किये हैं दोस्तों आपका इस बुद्धे को लेकर क्या कहना है आप अमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताएं और बागी खबरों के लिए देखते रहे हैं जनता की अवाज जनता की अवाज यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें साथ की बैल आइकन जरूर दबाएं